हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है kaspersky कैसे अनइंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप डेस्कटॉप के ऊपर आइकन होगा या तो आप यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार में जाना है। सर्च बार में जाने के बाद यहाँ पे आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके आप ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद इस तरह से कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में इस तरह से नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे व्यू दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाएगा प्रोग्राम। इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा होगा अनइंस्टॉल प्रोग्राम, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा kaspersky, तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर लेना है, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे भी आपको अनइंस्टॉल दिखेगा, या तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। दोनों में से कोई एक चीज कीजिएगा तो करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा और आपके केस में भी इस तरह से मैसेज आएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यदि यहाँ पे कोई टिक है तो इसको आप अनटिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रिमूव दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही अनइंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो आएगा, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको बोलेगा रीस्टार्ट के लिए, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अभी नो कर देना है। नो करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे ये अनइंस्टॉल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा kaspersky वीपीएन, इसके ऊपर भी आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे रिमूव पे क्लिक कर देना है। रिमूव पे क्लिक करते ही अनइंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको फिर से यहाँ पे इस तरह से रीस्टार्ट वाला विंडो आएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नो पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे ये भी रिमूव हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाएगा kaspersky पासवर्ड मैनेजर, तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर भी आपको डबल क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इन सबको यहाँ पे अनटिक कर देना है, इसको अनटिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं ये अनइंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा।
इसके बाद ये विंडो आ जाएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना। क्लिक करते ही यहाँ से अनइंस्टॉल हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। आप सिस्टम को जरूर रीस्टार्ट कर लीजिएगा। रीस्टार्ट करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप चेक कर लीजिएगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा यहाँ पे एंटीवायरस अनइंस्टॉल हो चुका है। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.